आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone. The question says that there was a large notice in the school corridor saying blank fire, press the alarm bell. So यहाँ पे एक सेंटेंस हमें गिवन है, उसमें एक ब्लैंक प्रेजेंट है और उस ब्लैंक को फिल करने के लिए हमारे पास चार ऑप्शन है, जिसमें से एक ऑप्शन क्या है, करेक्ट ऑप्शन। सो हम बारी-बारी से चारों ऑप्शन को देखेंगे और फिर फाइंड आउट करेंगे कि इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। सो सेंटेंस है हमारे पास, there was a large notice in the school corridor saying fire, press the alarm bell. So, so sentence क्या है हमारे पास? सेंटेंस है there was a large notice in the school corridor saying blank fire, press the alarm bell. So, so यहां पे जो सेंटेंस है वो क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि, कि स्कूल कॉरिडोर में एक बड़ा नोटिस था जो कह रहा था कि, कि अगर फायर का, फायर जैसे इंसिडेंट हैपन हो तो वहां पे क्या हो, तो वहां पे क्या करना है, वहां पे अलार्म बेल को हमें प्रेस करना है। That means ये जो यहां पे नोटिस लगा है ये किस चीज के लिए लगाया गया है, ये प्रिकॉशन के लिए लगाया गया है कि अगर कोई भी ऐसा केस हो जहां पे फायर लग जाए तो वहां पे हमें अलार्म बेल को प्रेस करना है। तो यहां पे कंडीशन की बात हो रही है कि अगर ऐसा हो तो यहां पे जो करेक्ट वर्ड्स आएंगे वो है इन केस ऑफ, जो कि हमें ऑप्शन थ्री में प्रेजेंट है, इसलिए ऑप्शन थ्री क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो कॉरिडोर पर नोटिस लगा है वो यहां पे क्या बता रहा है, वो यहां पे बता रहा है in case of fire press the alarm bell, कि अगर कि फायर के केस में क्या करना है, फायर के केस में अलार्म बेल को प्रेस करना है। सो, सो यहां पे ऑप्शन थ्री क्या है, एकदम करेक्ट ऑप्शन। ऑप्शन फर्स्ट है if there, तो ये ऑप्शन क्या है, गलत ऑप्शन है, क्योंकि अगर यहां पे हम देखें कि if there fire, तो ये क्या है, ये यहाँ पे सेंटेंस के स्ट्रक्चर को क्या कर रहा है, सेंटेंस के स्ट्रक्चर को यहाँ पे गलत कर रहा है, क्योंकि देयर के बाद यहाँ पे जरूरी है एक हेल्पिंग हेल्पिंग वर्ब का आना, जो कि यहाँ पे नहीं आ पा रहा है, इसलिए ऑप्शन वन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ऑप्शन टू है ऑन अकाउंट ऑफ, तो ये ऑप्शन भी क्या है, गलत ऑप्शन है, क्योंकि ऑन अकाउंट ऑफ का मतलब क्या होता है, ऑन अकाउंट ऑफ का मतलब होता है बिकॉज ऑफ। तो जब हम किसी रीजन को डिस्क्राइब कर रहे होते हैं या किसी डिस्क्रिप्शन की जरूरत होती है तब हम ऑन अकाउंट ऑफ का यहाँ पे यूज करते, बट यहाँ पे ऐसी सिचुएशन नहीं है, इसलिए ऑप्शन टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे गलत हो जाएगा। ऑप्शन फोर है सपोजिंग इज, तो ये ऑप्शन भी क्या है, गलत ऑप्शन है, क्योंकि सपोजिंग इसका यूज हम कब करते हैं, जब हम किसी भी चीज को क्या कर रहे हो, इमेजिन कर रहे हो। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम प्रिकॉशन की बात कर रहे हैं कि अगर फायर लग जाए तब उस कंडीशन में हमें क्या करना है। तो यहाँ पे बात प्रिकॉशन से रिलेटेड हो रही है, तो सपोजिंग इस क्या हो जाएगा, यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो फाइनल आंसर क्या है, फाइनल आंसर है option three in case of. So option three is our final answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।